हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक रिले मॉड्यूल बनाने वाले हैं। यदि आप इसको बाज़ार से ख़रीदते हैं तो ये काफ़ी महंगा पड़ता है, तो मैं आपको इसको कम से कम रेट में बनाकर आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हमको एक फाइव वोल्ट की रिले की ज़रूरत होगी। इसके बाद फ्रेंड्स, हमको एक transistor B C five four seven की ज़रूरत होगी। फ्रेंड्स, इसमें जो पिन रहती हैं, पहली वाली पिन रहती है बेस, कलेक्टर और इमीसर, इस तरह से इसकी पिन रहती है। तो फ्रेंड्स, जो transistor की बेस वाली पिन है, पहली वाली पिन, उसको आपको रिले की कॉयल वाली पिन के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स, हमको इसमें एक battery connector कनेक्ट करना है। फ्रेंड्स, जो battery connector का ब्लैक वाला वायर, नेगेटिव वायर, उसको आपको transistor की इमीसर वाली पिन के साथ कनेक्ट करना है और रेड वाले को फ्रेंड्स आपको रिले की कॉयल वाली पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स, हमको एक सीरीज़ बनाना है, तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको होल्डर और एक प्लग की ज़रूरत होगी। इसमें फ्रेंड्स आप जो वायरिंग देख रहे हैं, जो कि एक ब्लैक कलर का वायर है, उसको हमको कुछ इस प्रकार से बीच में से पहले कट कर देना है। इन दोनों वायर्स को फ्रेंड्स हमको रिले के साथ कनेक्ट करना है। तो कुछ इस प्रकार से आप ये देख सकते हैं रिले है। इसमें फ्रेंड्स जो बीच वाली पिन है, कॉमन पिन, इसके साथ पहले आपको एक पहला वाला ब्लैक वायर कनेक्ट कर देना है और फ्रेंड जो बचा वाला हुआ ब्लैक वायर है उसको आपको रिले की जो नॉर्मली ओपन वाली पिन रहती है उसके साथ कनेक्ट करना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने होल्डर के कनेक्ट कनेक्शन कर दिए हैं। आप इसके बाद फ्रेंड्स हमको aurdino के साथ कनेक्शन करना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने ग्रीन कलर का वायर लिया है। इस ग्रीन कलर के वायर को फ्रेंड्स आपको transistor की जो तीसरी वाली पिन है, इमीसर पिन के साथ कनेक्ट करना है। और फ्रेंड्स हमने एक वाइट कलर का वायर लिया है, इसको आपको transistor की बीच वाली पिन, बेस पिन के साथ कनेक्ट करना है। अब मैं आपको फ्रेंड इसको aurdino के साथ कनेक्ट करके दिखाऊंगा। इससे पहले वाले वीडियो में फ्रेंड्स हमने एक क्लैप स्विच बनाया था, जिसमें फ्रेंड्स हमने एक थ्री वोल्ट एलईडी बल्ब कनेक्ट किया था। अब मैं आपको इससे 220 एसी वोल्ट पर चलने वाला बल्ब कनेक्ट करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए हमको रिले मॉड्यूल की ज़रूरत पड़ती है। तो इस वीडियो में मैंने आपको रिले मॉड्यूल बनाकर दिखाया है। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो ग्रीन कलर का वायर है transistor की तीसरी वाली पिन, ये फ्रेंड्स नेगेटिव पिन रहती है, तो इसको आपको ग्राउंड वाली पिन के साथ कनेक्ट करना है aurdino की। और फ्रेंड्स जो वाइट कलर का वायर है वो पॉजिटिव वायर है, इसको आपको पिन नंबर जो थर्टीन है, इसमें हमने थर्टीन आउटपुट लिया था कोडिंग में, तो इसलिए हमने इसको इस, इस तरह से कनेक्ट किया है। अब हमको फ्रेंड्स इसको चलाकर देखना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमको एक होल्डर, जो हमने होल्डर लिया है उसमें हमने एक बल्ब कनेक्ट किया है। और इसके बाद फ्रेंड्स रिले को पावर देने के लिए हमने एक नाइन वोल्ट की battery को कनेक्ट कर दिया है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बल्ब और battery को कनेक्ट किया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको aurdino में पावर देने के लिए आप ये देख सकते हैं, मैंने पिछली वाली वीडियो में पावर बैंक बनाई थी।
तो इससे फ्रेंड्स हम aurdino को पावर देंगे। तो हमने इसमें डाटा केबल के साथ इसको कनेक्ट किया है और डाटा केबल को जैसे ही आप इस aurdino के साथ कनेक्ट करेंगे, aurdino में पावर आना स्टार्ट हो जाएगी। और इसके बाद फ्रेंड्स हमको एसी करंट की ज़रूरत होगी। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने एक बोर्ड लिया है जिसमें हमने इस प्लग को कनेक्ट कर दिया है। अब मैं आपको इसको चला कर दिखाता हूँ। तो, तो जैसे ही फ्रेंड्स हम जो माइक सेंसर है उसके पास क्लैप करेंगे तो आप ये देख सकते हैं रिले मॉड्यूल हमने कनेक्ट किया है। तो इसकी वजह से हम जो एसी अप्लायंसेस है उसको कनेक्ट करके इस तरह से जला सकते हैं।